Hello Friends, मैं हूँ रीना, Reena atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स आज से एक इम्पोर्टेंट एक्टिविटी लेके आए। आज का एक्टिविटी है बच्चे को potty क्लीन करना कैसे सिखाया। काफ़ी पेरेंट्स का पर्सनली मैसेज आता है potty क्लीन करना कैसे सिखाया। यूट्यूब में काफ़ी पेरेंट्स मुझे कमेंट करके पूछा है कैसे सिखाया, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना रही हूँ। तो ये एक्टिविटी कम से कम दो तीन साल करने के बाद ही बच्चे को ये कॉन्सेप्ट आता है। ये नहीं है आप एक दो महीना प्रैक्टिस कराएंगे और आपका बच्चे को आ जाएगा। तो मैंने कैसे अथर्वा के साथ सिखाया, वीडियो शुरू से लास्ट तक देखेंगे तो आपको पता लगेगा कैसे बच्चों के साथ काम करना है। और potty क्लीन तब भी आता है जब बच्चा थोड़ा समझदार हो जाता है, और बच्चा समझदार हो तब भी समझेगा ना कैसे करना है। तो इसके लिए आपको बच्चों के साथ एक्टिविटी करना पड़ेगा, बच्चों में इम्प्रूवमेंट लाना पड़ेगा, तब भी आप उम्मीद कर सकते हो आपका बच्चों का potty क्लीन कैसे हो जाए। तो potty क्लीन सिखाने के लिए बच्चे को अटेंशन भी आना चाहिए, आई हैंड कोऑर्डिनेशन इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, तब बच्चा मग्गा से potty क्लीन कर सकता है। जैसे अभी अथर्वा नौ साल में ये potty क्लीन सीखा है। काफ़ी पेरेंट्स ये भी क्वेश्चन करेंगे जो अथर्वा कितने साल में सीखा है। अथर्वा जब छः साल की थी तब मैंने हाथ पकड़ के उसके साथ प्रैक्टिस करती थी, तो नौ साल में जाके सीखा। अथर्वा को सीखने में तीन साल टाइम लगा था। तो बच्चे कोई एक दो महीना में सीखता नहीं है, सीवियर बच्चा तो माइल्ड मॉडरेट शायद सीख भी सकता है, लेकिन मेरे बच्चों का तीन साल टाइम लगा था। इसलिए मैं यही बोलूँगी पेशेंस के साथ आप लोग काम कराएंगे तो आपका बच्चा भी ज़रूर सीखेगा। और आ, मतलब अथर्वा जब सीख गया आपका बच्चा वो भी सीखेगा। तो ये पेशेंस रख के काम करना है और हमेशा ये टारगेट रखना है अथर्वा की मम्मी मम्मी कर लिया तो हम भी कर पाएंगे। तो आप लोग अगर सोचेंगे जे हमसे नहीं हो रहा है तो फिर आप ढीला पड़ जाएंगे तो नहीं होगा। हमेशा ये टारगेट रखना है, अगर अथर्वा की मम्मी कर लिया तो हम भी कर पाएंगे। आप लोग भी माँ हो, एक माँ बहुत कुछ कर सकता है। जो एक माँ के अंदर भगवान ने पेशेंस देता है वो किसी के अंदर नहीं होता है। इसलिए माँ से ज़्यादा ना थेरेपिस्ट होता है, ना टीचर होता है, ना प्यार करने वाला होता है इस दुनिया में। माँ से बढ़कर कोई नहीं होता है। इसलिए आप लोग करते रहिए तो आपका बच्चा भी ज़रूर सीखेगा। तो हाथ पकड़ के कैसे सिखाया था, और ये एक्टिविटी आपको हमेशा पानी के साथ नहीं करना है, आप घर में जैसे काम करते करते ये वाला एक्टिविटी भी करा सकते हो मग्गा के साथ। क्या खांसी हो रहा है? कोई नहीं, खांसो, नो प्रॉब्लम। तो अथर्वा सोच रहा है शायद खांसेंगे तो वीडियो पे आ जाएगा। तो वीडियो बनाने के टाइम अथर्वा बिल्कुल परफेक्ट रहना पसंद करता है। अथर्वा के अंदर मतलब ऐसे है कोई भी चीज़ मतलब परफेक्ट होना चाहिए, शुरू से जैसे करना है वो ऐसे ही करना है। तो काफ़ी चीज़ों का ये प्रॉब्लम अथर्वा की हट गया, लेकिन वीडियो करने के टाइम वो उसको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। अथर्वा आप चुपचाप बैठो, खुद से ही मतलब उसको पता है मैं वीडियो बना रही हूँ तो मुझे पेशेंस के साथ बैठना है। ऐसे भी अथर्वा की सीटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी दस घंटा भी हम बैठना चाहे तो अथर्वा बैठ सकता है।
तो आ जाइए। और जो एक्टिविटी मैंने बोल रही थी जे ये सिर्फ बाथरूम में जाके जब बच्चा potty करे तब भी नहीं कराना, आप कभी भी फ्री टाइम में बच्चे को आप रूम पे बैठ के भी खाली मग्गा के साथ सिखा सकते हो। मैं अथर्वा को खाली मग्गा के साथ सिखाती थी और जब अथर्वा potty करती थी तब भी सिखाती थी। मतलब रियल जब potty करते तब भी प्रैक्टिस करना है और बिना potty की भी घर पे, घर के अंदर बैठ के, बेडरूम में बैठ के भी खाली मग्गा के साथ बच्चे को बैठा के आप प्रैक्टिस करा सकते हो। तो आ जाइए अथर्वा के साथ कैसे कराया, ये हाथ पकड़ के कराना है। बच्चे अगर हाथ पकड़ के दो तीन साल करने के बाद फिर धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, हाथ छोड़ के आप बीच बीच में छोड़ते रहेंगे, बोलते रहेंगे करो मामा ने कैसे किया, तो फिर धीरे धीरे आता है। और जब potty करता है तब पानी के साथ आपको ये एक्टिविटी करना है, तो धीरे धीरे आ जाता है, टाइम लगता है। तीन साल इंतज़ार के बाद अथर्वा ने potty क्लीन सीखा। तो आ जाइए दिखा देती हूँ कैसे सिखाया था मैंने। तो फ्रेंड्स कैसे सिखाया, ऐसे मग्गा अथर्वा के हाथ से पकड़ाया और हाथ ऐसे ले लिया, हाथ को ऐसे लेके मैं पहले ऐसे रैप करना सिखाया था, ऐसे रबिंग करना है बच्चे और थोड़ा सा पैर खोल के बैठना सिखाना है। और दूसरा हाथ से मग्गा ऐसे खाली मग्गा लेके ऐसे करके उसको ऐसे करना सिखाना है और बताना है हाथ में पानी आए ऐसे करके थ्रो करो पानी को और रबिंग करो साथ के साथ, थ्रो करो रबिंग करो, थ्रो करो रबिंग करो, थ्रो करो रबिंग करो, ऐसे बोलते रहना है। बच्चा मग्गा थ्रो करो और हाथ से रबिंग करो, तो ऐसे करते रहेंगे। जब भी बच्चा बाथरूम जाएगा potty करने तब तो कराना ही है, फालतू के टाइम जैसे आप एक्टिविटी कर रहे हो तब भी ऐसे करना है। अभी अथर्वा करके दिखाओ, हाँ जल्दी जल्दी करो। तो ऐसे अथर्वा, हाँ ऐसे अथर्वा अभी सीख गया, बाथरूम में बैठ के भी कर लेता है और अपने आप करके हैंड वॉश करके फिर आ जाता है। हैंड वॉश कैसे सिखाना है वो भी मैं इसमें बता देती हूँ। हैंड वॉश ऐसे सिखाना है, जैसे ऐसे हैंड वॉश ऐसे प्रेस करके बच्चे से ले लेना है, उसके बाद बच्चे को हाथ पकड़ के ऐसे सिखाना है। वन टू, टू टाइम ऐसे करके रब करेगा, फिर फिंगर के अंदर फिंगर डाल के थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, ऐसे करके फिर बच्चे को हाथ धुलाने की प्रैक्टिस करना है। ये रेगुलर प्रैक्टिस करना है, जब भी बच्चों को हैंड वॉश कराना है तब भी ऐसे करना है। वन टू थ्री फोर फाइव हो गया। तो ऐसे प्रैक्टिस करते रहेंगे काउंटिंग के साथ और समझाते रहेंगे तो आपका बच्चा हैंड वॉश भी कर लेगा। तो अभी अथर्वा potty करके खुद ही हैंड वॉश करके आ जाता है, तो मुझे जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। अभी अथर्वा पैंट के साथ भी कर लेता है, पैंट पहन के जैसे अंडरवियर के साथ कर लेता है। और आप जब ये potty क्लीन सिखाएंगे बाथरूम में फास्ट आप जब सिखाएंगे तब अंडरवियर नहीं होगा, कपड़ा मतलब पैंट नहीं होगा बच्चे को, बिना पैंट की सिखाना है। जब बच्चे को प्रैक्टिस हो जाए, बच्चा खुद से करने लगे, उसके बाद धीरे धीरे वो पैंट के साथ गीला करके आएगा तो अंडरवियर के साथ करना है। तो अथर्वा नाइन इयर्स में ये सीख गया, पहले अंडरवियर के साथ भी नहीं कर सकती थी, अंडरवियर गीला करके आता था। अभी अथर्वा अंडरवियर के साथ करके आता है।
और फिर बाहर आके पैंट पहन लेता है। तो अंडरवियर पहन के मतलब क्लीन करके अंडरवियर पैर में ही लगा हुआ रहता है, तो ऐसे बैठ के potty करके क्लीन करके बाहर आने से पहले अंडरवियर पहन के फिर बाहर आता है। ये प्रैक्टिस करना पड़ता है, बताते रहोगे तो धीरे धीरे आपका बच्चा भी सीख जाएगा। तो आज यहाँ तक न्यू वीडियो में न्यू एक्टिविटी लेके फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tata bye, thank you so much.